मेरे प्यारे देश्वासियों, आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानोतावादी, चिंतक और महान सपूत दिन दयाल उपायता है जी का जन्मदिन मनाये जाता है। किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं, उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशित करते हैं। दिन दयाल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है। उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उतलप उतलप को देखा था। वो विचार धारों के संगर्शों के साक्षी बने थे। इसलिए उन्होंने एकात्म मानव दर्शन और अंत्योदय का एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था। दिन दयाल जी का एकात्म मानव दर्शन एक ऐसा विचार है जो विचार धारा के नाम पर द्वंत और दुराग्रत से मुक्ति दिलाता है। उन्होंने मानो मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्शन को फिर से दुनिया के सामने रखा। हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्म बत सर्व भूत एशू। अर्था हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा विहवार करें। आधुनिक, सामाजिक और राजनेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्शन कैसे दुनिया का मारदर्शन कर सकता है। ये दिंदैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बांग देश में जो हीन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया। वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सार्थक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृति और पहचान की अभिवक्ति करे। इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था। दिन दैल उपायत जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर मोजूद व्यक्ति होता है। आज हादी के अमरित काल में हम दिन दैल जी को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रेणा मिलेगी।